क्या आप सब पेनी स्टॉक से पैसा बनाना चाहते हैं शेयर बाजार में? शेयर बाजार में बहुत सारे पेनी स्टॉक चलते हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप कुछ पैसों से पेनी स्टॉक खरीद के बहुत सारे पैसे यहाँ पर बना सकते हैं। क्या आप सब यहाँ पर पैसों, रुपया नहीं बोल रहा हूं मैं, पैसों के पेनी स्टॉक से पैसा बना सकते हैं? आज मैं आपको यहाँ पर जवाब देने वाला हूँ। जैसे कुछ पेनी स्टॉक अभी आप देखेंगे, जैसे सिलिकॉन वैली मात्र 0.03 पैसे का चल रहा है, तो कुछ पेनी स्टॉक यहाँ पर 0.23 पैसे के चल रहे हैं। आज जब यहाँ पर पैसा चलना बंद हो गया भारत देश में, तब भी भारतीय शेयर बाजार में penny stocks पैसे पे यहाँ पर चल रहे हैं। तो क्या यहाँ पर अगर कुछ पैसे लगाकर इन penny stocks को खरीद लिया जाए या इनके कुछ शेयर्स हम अपने पास अगर रख लेते हैं, डिजिटल होल्डिंग कर लेते हैं और ये पेनी स्टॉक बाद में पचास सौ रुपये बन जाते हैं, तो क्या हमारे पैसे भी यहाँ पर पचास गुना सौ गुना यहाँ पर हो सकते हैं, यानी कि एक लाख आपके एक करोड़ बन सकते हैं। सारे सवालों का जवाब दूंगा और कौन से पेनी स्टॉक आपके लिए बेस्ट है और मैं कौन से पेनी स्टॉक खरीद रहा हूँ ये आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। एक ऐसा पेनी स्टॉक बताने वाला हूँ जिसे मैंने यहाँ पर खरीदा था बिना फंडामेंटल देखे हुए और मेरे पैसे यहाँ पर बहुत यहाँ पर तेज़ी के साथ बढ़ गए, वो भी मैं आपको बताऊँगा। और वो पेनी स्टॉक कौन सा है और उसके पीछे का रीज़न क्या था खरीदने का, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि आप याद रखिएगा छः हज़ार पेनी स्टॉक भारतीय शेयर बाजार में यहाँ पर चलते हैं, 6000 stock market में यहाँ पर स्टॉक्स चलते हैं, जिसमें आप मान के चलिए 5000 के आसपास हमारे जो है वो सिर्फ स्मॉल कैप ही हो गए। 6000 में अपने 5000 तो स्मॉल कैप ही हो गए। 5000 में 1000 से 2000 शेयर पेनी स्टॉक है, जिसमें से 1000 2000 में से 500 शेयर जो है वो penny stocks भारी मात्रा में है, जिनका दाम 10 या 10 रुपये से कम है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने सारे पेनी शेयर्स भारतीय शेयर बाजार में चल रहे हैं। अब यहाँ पर दिक्कत यह है कि 500 में से सिर्फ 5 पेनी स्टॉक सक्सेसफुल हो पाते हैं, बाकी चार सौ पंचानवे फेल हो जाते हैं। अब आप बोलेंगे अगर चार सौ पंचानवे फेल हो गए तो फिर कैसे चलेगा सिस्टम, ऐसे में तो नंबर ऑफ स्टॉक्स कम हो जाना चाहिए। भाई उनको यहाँ पर रिप्लेस कर लिया जाता है, उसके बाद एक नए स्टॉक्स आ जाते हैं, नए सेट्स ऑफ स्टॉक आ जाते हैं, वो डीलिस्ट हो जाते हैं। तो इसीलिए जब आप पैसे वाले penny stocks खरीद रहे हैं तो हमेशा याद रखिएगा रिस्क रहेगा डीलिस्टिंग का। तो आखिरकार हम ये कैसे चुने कि हमारा पेनी स्टॉक एकदम सटीक होना चाहिए और जो 500 में से सिर्फ 5 पेनी स्टॉक हिट हो रहे हैं वो 5 पेनी स्टॉक अपने Portfolio में कैसे डालें। तो देखिए मैं आपको उसका तरीका बताऊंगा और आपको हिस्ट्री बताऊंगा कि किस प्रकार से आप 500 में से वो 5 पेनी स्टॉक सेलेक्ट कर लेंगे जो आगे चलकर यहाँ पर 100 से 200 गुना यहाँ पर होने वाला है। इसीलिए मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट भी करूँगा कि आप इस वीडियो को यहाँ पर लाइक करें। आपके एक लाइक से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन और प्यार मिलता है कि मैं आपके लिए ऐसे और कंटेंट्स लेकर आऊँ। और इस वीडियो को यहाँ पर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि लोग यहाँ पर जो पेनी स्टॉक में अपने पैसे गंवा रहे हैं वो वीडियो देखें और सही तरीके से इंप्लीमेंट करके पेनी स्टॉक से ही ढेर सारे पैसे कमाए। तो शेयर का काम मैं आपके ऊपर यहाँ पर छोड़ता हूँ। तो मैं आपको पांच पेनी स्टॉक तो बताने ही वाला हूँ, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया। मेरा एक पेनी स्टॉक आपको बताने वाला हूँ जिसमें मैंने पैसा लगाकर खूब सारे पैसे बनाए, और आप कैसे पेनी स्टॉक यहाँ पर चुनेंगे और आपके लिए कौन से पेनी स्टॉक है वो भी मैं बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले किस में लगाएं, क्या आप सब एक जानकारी जानते हैं, जैसे बजाज फाइनेंस हो गया, हेवेल्स हो गए, कोटक हो गया, बर्जर पेंट हो गया, ये जो सारे के सारे स्टॉक्स हैं ये किसी ज़माने में पेनी स्टॉक हुआ करते थे, एक दो रुपए के शेयर हुआ करते थे। आईसीआईसीआई बैंक हो गया, आज देखिए ये यहाँ पर पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये के आसपास यहाँ पर चल रहा है। तो कितना वेल्थ ये क्रिएट करते हैं, और ज़्यादा समय नहीं, सिर्फ पंद्रह साल के यहाँ पर हुए हैं, ज़्यादा समय यहाँ पर हुआ नहीं है। आप देखिए भारत को विश्व कप जीते हुए लगभग बारह तेरह साल हो गए, तो यहाँ पर समय देखिए कितना तेज़ यहाँ पर चलता है। तो अगर आप सही निवेश करेंगे तो आप और आपका परिवार बहुत सारा पैसा शेयर बाज़ार से यहाँ पर कमा सकता है। तो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ मेरे चार ट्रिक, आपको क्या ट्रिक यूज़ करना है पेनी स्टॉक खरीदते समय, ताकि आपका जो पाँच सौ में से पाँच का निशाना है वो एकदम अर्जुन के तीर की तरह सीधा लगे। तो क्या ट्रिक आपको फॉलो करना है और मैं पर्सनली क्या ट्रिक फॉलो करता हूँ वेल्थ मैनेजमेंट में आपको यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहला ट्रिक है मार्केट कैप। मार्केट कैप कम से कम पाँच सौ करोड़ रखिए। देखिए मार्केट कैप क्या होता है, ओवरऑल जो हमारे नंबर ऑफ स्टॉक है क्या चल रहा है उसका आप देख सकते हैं यहाँ पर मार्केट कैप। आपको गूगल में जाकर आप सर्च करेंगे किसी भी शेयर का प्राइस तो मार्केट कैप आपको दिख जाएगा, बाजू में देख लीजिए। तो आप सर्च करिए मार्केट कैप पाँच सौ करोड़ होना चाहिए। मैक्सिमम लोग शेयर बाजार में गलती करते हैं कि वो दस बीस करोड़ वाले स्टॉक को जाकर निवेश कर देते हैं। अब आप दस बीस शेयर का अगर निवेश करोगे तो उसमें दिक्कत क्या है कि stock market is a device जहां पर एक के पैसे दूसरे को ट्रांसफ़र होते हैं, यानी कि आपको लिक्विडिटी चाहिए आपके स्टॉक में, तभी तो आप अगर आपका शेयर बढ़ भी गया तो बेच पाओगे। अब क्या होता है दस बीस करोड़ के शेयर में क्या होता है, सर्किट्स मारते हैं, अपर सर्किट लोअर सर्किट, और कई बार ऐसा होता है कि आप शेयर को कभी बेच नहीं पाते, सेबी उसको डिलिस्ट कर देता है। तो इसीलिए मेरा महामंत्र याद रखिएगा, आपके पेनी स्टॉक में कम से कम जो मार्केट कैप होना चाहिए, मार्केट कैपिटलाइजेशन, वो कम से कम पाँच सौ करोड़ का होना चाहिए, ताकि आप अगले पाँच साल तक चिंता फ्री हो, होके लिक्विडिटी के साथ में वो शेयर को कभी भी खरीद और कभी भी बेच पाए। नंबर दो, डेट, कर्जा। अब बहुत सारे लोग पेनी स्टॉक में ये गलती कर देते हैं कि पेनी स्टॉक तो अच्छा ले लिया, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, R O E R O C बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है, मार्केट कैप पाँच हज़ार करोड़ का दिखाई दे रहा है, स्टॉक दस बीस रुपए का दिखाई दे रहा है, पिछले दो साल से स्टॉक ने ताबड़तोड़ तरीके से प्रॉफिट जनरेट कर दिया है, अब दो दो हज़ार करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर दिया है, अब तो शेयर बिल्कुल रॉकेट बन जाएगा। लेकिन फिर एक गलती में यहाँ पर फंसते हैं, और वो गलती क्या है, वो गलती है कर्जा, देखिए मेरा रूल याद रखिएगा, मैं रूल ऑफ टेन इसे कहता हूँ, और रूल ऑफ टेन मेरे हिसाब से ये होता है कि जब भी आप penny share खरीद रहे हैं उसका मार्केट कैप का 10% से ज़्यादा डेट नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर आप किसी कंपनी में निवेश कर रहे हैं जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन सौ रुपये का है, उसकी वैल्यू सौ रुपये की है, तो वो कंपनी दस रुपये से ज़्यादा डेट ना ले। इसके पीछे का लॉजिकल रीज़न ये है कि कंपनी अपने पास इतना पैसा रखे कि जब मन चाहे अपने कर्जे को चुका पाए और वो डेट फ्री हो जाए। अगर कंपनी सौ रुपये की है और वो बीस तीस रुपये का कर्जा लेकर रखी हुई है, यानी कि वो अपने पूरे शेयर्स बेच के भी कर्जे को नहीं चुका पा रही है, तो वो कंपनी आगे आज नहीं तो कल नहीं तो परसों नहीं तो नरसों डूबी जाएगी। और भारत में रिसर्च बताती है 99% लोग का इसलिए नुकसान होता है क्योंकि वो कर्जा वाली कंपनी में निवेश करते हैं। और जो मैं जो भी मैं आपको चीज़ें बताता हूँ वो मैथमेटिकल मॉडल के हिसाब से बताता हूँ। मैं कोई भी चीज़ आपको ऐसी नहीं बताता जो मैथमेटिकली प्रूव ना हो या मैथमेटिकली प्रूवन ना हो। आपको मैं बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूँ जो मैं आपको दूंगा भी। अभी मेरे को वीडियो में आपको पेनी स्टॉक भी बताना है। तीसरा चीज़ मैं ये देखता हूँ एफ I eyes किस में अपने स्टेक्स बढ़ा रहे हैं, एफ I eyes किस में अपने स्टेक्स को साइलेंटली बढ़ा रहे हैं और इंस्टीट्यूशनल किस में यहाँ पर अपने स्टेक्स बढ़ा रहे हैं। सबसे ज़रूरी चीज़, इंस्टीट्यूशन किस में अपने स्टेक बढ़ा रहे हैं। जैसे भारत में इंस्टीट्यूशन है हमारा बहुत बड़ा एल आई सी का। अब देखिए आप एल आई सी क्या है, अगर आप रिसर्च नहीं कर पा रहे हैं पेनी स्टॉक का क्या है, या आपको पेनी स्टॉक में बहुत दिक्कत हो रहा है, एल आई सी कौन से पेनी स्टॉक में निवेश कर रहा है, उसमें निवेश करके आप सीधा पैसा बना सकते हैं। मुझे भी नहीं समझ में आता है, कई बार क्या होता है कि हमारे पास इतने सारे एनुअल रिपोर्ट्स है जिसमें तेरह सौ चौदह सौ पेज है एक एक का, तो पढ़ना काफ़ी मुश्किल है, तो हम कहाँ से पढ़ेंगे, रोबोट थोड़ी है और हर चीज़ कंप्यूटर से नहीं निकाल सकते। तो हम क्या करते हैं, इंस्टीट्यूशन क्या कर रहा है थोड़ा बहुत देख के ले लेते हैं। एक बार मैंने भी ऐसी देख के ले लिया इस बार और खूब सारे पैसे बनाए। ज़्यादा रिसर्च उस पर मैंने किया नहीं, लेकिन आपको करना है। यहाँ पर मैं आपको प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक अपनी कहानी आपको बता रहा हूँ। तो चलिए वो कौन सा penny share है मैं आपको बता देता हूँ, जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपको समझा रहा हूँ कि किस प्रकार से आप भी पेनी स्टॉक से ढेर सारे पैसे बना सकते हैं। तो देखिए अभी अभी क्या हुआ कि मैंने देखा एक कंपनी को जिसके बारे में मैं पढ़ रहा था। सडनली क्या हुआ, एल आई सी एक इंस्टीट्यूशन है, आप उसको इंस्टीट्यूशन समझ लीजिए, उसने क्या किया, सडनली साढ़े तीन करोड़ वो कंपनी के शेयर्स को खरीद लिया। अब वो था एक penny share, मात्र बीस रुपये का। तो मैंने देखा, रिसर्च किया, भाई ये इसमें एल आई सी को क्या नज़र आया और क्यों ये बीस रुपये का शेयर खरीद रही है भाई। तो मैंने थोड़ा बहुत रिसर्च किया, उसके बारे में पढ़ा, मुझे भी कंपनी अच्छी लगी और कंपनी का नाम मैं आपको बता देता हूँ, आप बहुत उत्सुक होंगे जानने का। चार, साढ़े चार, पाँच परसेंट का स्टेक एल आई सी ने ले लिया। तो कंपनी का नाम था पैरादीप फॉस्फेट। तो मैंने क्या किया कि मैंने भी इसके शेयर्स को ले लिया, ज़्यादा कुछ मैंने भी रिसर्च नहीं किया। मैंने पी देखा तो 20 के आसपास का पी चल रहा था, मेरे को लगा ठीक है चलो ले लेते हैं, 15-20 का पी है, यहाँ से अगर ट्रिपल होगा पी 50 के आसपास जाएगा तो मेरे पैसे भी 3 गुना हो जाएंगे। तो सडनली वो हो गया।
मतलब पंद्रह का पी था, आज शायद पचास के आसपास का पी चल रहा होगा। आप देखिएगा चार्ट में, मैं एडिटर को बोलूँगा लगाने। तो यहाँ पर इस प्रकार से भी आप, अगर आप रिसर्च प्रॉपर तरीके से नहीं कर पा रहे, खोजना बहुत मुश्किल हो रहा है, तो आप देखिए इंस्टीट्यूशन और एफआईआई जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशन, ये एग्जांपल के लिए मैंने आपको बताया किसमें पैसा लगा रहे हैं, किसमें आप अपने स्टेक्स जो है वो बढ़ा रहे हैं, और उसमें आप सडनली एक छोटा रिस्क ले सकते हैं और उससे आप खूब सारे पैसे शेयर बाज़ार से बना सकते हैं। तो देखिए एल आई सी जो ऐसे बहुत सारे penny stocks को लेकर रखता होगा। आपको सडनली आप रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा ऐसे बहुत सारे पेनी स्टॉक है। ऐसा नहीं है कि वो पेनी स्टॉक में निवेश नहीं करता। अब आप सोचिए यहाँ पर हम लोग प्रीमियम भरते हैं सेफ्टी के लिए और वो पैसा यहाँ पर ऐसे लगाते हैं रिस्की वाले एसेट के लिए जहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड हो, तो आप भी लगा सकते हैं। मैंने एक रिसर्च में देख रहा था मैं कि दो रुपये की कंपनी में भी उसका निवेश है इंस्टीट्यूशन का, हमारे जीवीएस फार्मा जैसी penny stocks पे निवेश है। बाजू में देखिए ओरिएंटल ग्रीन में निवेश है इनका, नेशनल फर्टिलाइज़र में एलआईसी का निवेश है जो कि एक पेनी स्टॉक है। तो इस प्रकार के भी आप स्टॉक्स को खरीद सकते हैं। जब यहाँ पर ये खरीद रहे इतने सारे पैसे के साथ में तो उनके डूबने के चांसेस कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि डूबते नहीं, इन्होंने रिलायंस कैपिटल में पैसा लगाया था, पूरी तरीके से डूब गया। और कोई भी इंस्टीट्यूशन डूबता है तो हमारी जो पॉलिसी मेकर है सबसे पहले इनको बोलते हैं भैया आप जाकर उनको पहले सेव करो। तो यहाँ पर ये भी चीज़ें होता है, तो आपको प्रॉपर रिसर्च करना पड़ेगा, है ना। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ आपके लिए, देखिए मैंने आपको बहुत सारे पेनी स्टॉक बता ही दिया है यहाँ पर इस वीडियो में। जीवीएस फार्मा हो गया, फार्मा से ओरिएंटल पावर हो गया, नेशनल फर्टिलाइज़र हो गया, जिस पे इंस्टीट्यूशन यहाँ पर बेट ले रहे हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ, मैं पर्सनल रिसर्च करके नहीं बता रहा हूँ, जो ये खरीद रहे हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। और इसके साथ साथ पैरादीप फॉस्फेट भी यहाँ पर हो गया। तो अगर आप चाहते हैं कि पूरी की पूरी दस स्टॉक्स की मैं आपको लिस्ट बताऊं जिसमें इंस्टीट्यूशन और एफ I Is मिल के अपनी जो होल्डिंग है वो यहाँ पर बढ़ा रहे हैं, तो बिल्कुल फ्री में आपको बताने वाला हूँ। मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अंकित वेल्थ मैनेजर मेरी आईडी है। इस वीक के एंड में आपको पूरी की पूरी लिस्ट वहाँ पर बिल्कुल फ्री मिल जाएगी और बिल्कुल फ्री में आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। जैसे ही आप फॉलो करेंगे, थोड़ा वेट करिए, पोस्ट अपने आप आ जाएगा और आपको वहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा, नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप इंस्टाग्राम लगातार देखते रहिए मेरा, और वहाँ पर मैं अपनी बहुत सारे यहाँ पर पर्सनल लाइफ भी डालते रहता हूँ, वहाँ पर भी आप मुझे आकर यहाँ पर देख सकते हैं। इस प्रकार से आप पेनी स्टॉक से पैसे बना सकते हैं। फिर से एक बार ओवरव्यू देता हूँ, जो चार चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है पेनी स्टॉक लेते समय, वो है मार्केट कैप, यहाँ पर जो मैंने आपको बताया 500 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, डेट 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए मार्केट कैप का। उसके बाद मैंने आपको यहाँ पर जो तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ बताया है, एफ I I की होल्डिंग इंक्रीज होनी चाहिए। और चौथा जो डी I I है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन है, जैसे एल I C हो गया भारत में और बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स हो गए, वो क्या खरीद रहे हैं उन पे आपकी नज़र होनी चाहिए। जैसे उन्होंने ट्यूब इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर मैंने देखा कि सारे small cap fund, S B I small cap fund हो, रिलायंस स्मॉल कैप फंड हो, जो अभी निप्पो हो गया स्मॉल कैप फंड हो गया, एक्सिस स्मॉल कैप फंड हो गया, कोटक स्मॉल कैप फंड हो गया, जितने भी स्मॉल कैप फंड थे सारे के सारे स्मॉल कैप फंड ने ट्यूब इन्वेस्टमेंट इंडिया में पैसा डाल दिया और ट्यूब इन्वेस्टमेंट इंडिया भाई मतलब 10-20 गुना हो गया शेयर। बाजू में चार्ट देखिएगा, लगवा दूंगा। तो यहाँ पर इसीलिए इनका खरीदारी जो ये कर रहे हैं उस पर आपकी नज़र बहुत ध्यान से होनी चाहिए। और मैंने आपको आज के वीडियो में ये भी बताया कि कैसे मैंने भी एक पेनी स्टॉक से खूब सारे पैसे यहाँ पर बना लिए, बाद में उसके बारे में रिसर्च करके अच्छा था वो। तो अगर आप बनाना चाहते हैं मेरे इन ट्रिप और ट्रिक को फॉलो कीजिए, कभी आपको नुकसान नहीं होगा। यहाँ पर ये बात तय। देखिए पैसे बनेगा या नहीं बनेगा, मैंने आपको पहले ही बताया कि 500 में से 5 में पैसा बनता है और वो 500 में से मैंने ये वीडियो बनाकर आपके लिए काम आसान कर दिया, 500 में सिर्फ 20 बच गए। अब 20 में से 5, अगर आप 20 में से 20 भी लगाएंगे और 5 भी अगर बन गया तो आपकी लाइफ आपकी और आपके परिवार की बिल्कुल सेट यहाँ पर हो जाएगी। तो इस ट्रिक को यहाँ पर फॉलो करिएगा, रिसर्च करिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछिएगा कि ये ट्रिक को मुझे इंप्लीमेंट करना है, इन शेयर्स के साथ इंप्लीमेंट करना है, और एक बार करके देखिएगा, आप एक दो साल में आपको रिजल्ट मिलेगा और आप ढेर सारे पैसे शेयर बाजार से यहाँ पर बनाएंगे। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को अभी के अभी यहाँ पर सब्सक्राइब करें, शेयर कीजिएगा हर भारतीय के साथ में, ताकि वो यहाँ पर सही तरीका पेनी स्टॉक से पैसे कमाने का यहाँ पर जान पाए। और सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन दबा के रखिएगा, ताकि मेरे ऐसे और वीडियोस आपसे बिल्कुल भी यहाँ पर ना छूटे। और लाइक के साथ प्यार ज़रूर दीजिएगा। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो के साथ में।